हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब दोस्तों। स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज की वीडियो में बहुत ही प्यारा सा DIY मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैं वाकई में पूरी बड़ी कबाड़न हूँ। रोड साइड से मैं ये उठा कर लाई हूँ। जो पहाड़ी लोग इस वीडियो को देख रहे होंगे तो उनको तो पता है कि ये किस तरह से वहाँ पहाड़ियों में पड़े हुए होते हैं। ये हैं पाइनस की कौन हम लोग बोलते हैं, लेकिन पहाड़ी लोग इनको छूते बोलते हैं। और वो इनको इसमें से कुछ खाने का भी होता है, पता नहीं कैसे खाते भी हैं वो उनको भून के। तो ये देखिए, ये प्लास्टिक की बाल्टी का ढक्कन है और मैंने इसमें छेद कर लिए हैं और ये मैंने ऊन ली है और मैं इससे आज hanging decor आइटम बनाने वाली हूँ। और इनको मैंने पहले वुडन पॉलिश किया हुआ है दोस्तों, और ये पिछले चार साढ़े चार सालों से मेरे घर में ऐसे रखे हुए हैं। मैं रोड साइड से इनको उठा कर लाई थी। तो ये देखिए, मैंने जो लेंथ ली है धागे की, वो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और जो मैंने मतलब वन बाय वन करके जैसे मैंने इनको हैंग करना है तो उसके लिए मैंने छः इंच का अंतर लिया है एक धागे से दूसरे धागे में। छः छः इंच लंबे मैंने करके इन ये धागे काट लिए हैं। और अब इनको मैं नोट लगा के इसमें हैंग करने वाली हूँ। बहुत ही आसान सा DIY है, बहुत ही प्यारा DIY है दोस्तों। वाकई में जब इसको बना रही थी ऐसे ही ईजिली यूं ही बन गया और बनाते हुए बड़ा मज़ा आया और बनने के बाद काफ़ी अच्छा लगा। तो आपको वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो देखिए कुछ इस तरह से हमें ऊपर के दो तीन फ्लावर्स इसके लेके और इसमें नोट लगा देनी है हमें। जब हम लोग बीएससी में थे तो तब मैंने ये पढ़ा था, तब हमारे सेकेंड ईयर में था पाइनस का चैप्टर, तो तब पाइनस की कौन को पहली बार देखा था। मुझे नहीं पता था कि इनका मैं डेकोर आइटम भी बनाऊंगी। वैसे डेकोरेशन के पर्पज़ से इनको बहुत यूज़ किया जाता है, काफ़ी डेकोरेटिव आइटम्स भी इनके बनते हैं। इनको कलरफुल भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैंने इन पे सब पे वुडन पॉलिश की हुई है और वुडन पॉलिश करके सारे एक साथ बहुत अच्छे लग रहे हैं। आप चाहो तो इन्हें अलग अलग कलर में भी बना सकते हो और कभी पहाड़ों पे जाओ तो ज़रूर उठा कर लाना मेरी तरह से, जैसे मैं रोड से जाके इनको उठा लाई। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इनको हैंग करने वाली हूँ। मैंने सभी को बांध लिया है। और अब जो मैंने ये प्लास्टिक की जो बाल्टी, इसका मैंने प्लांटर बनाया था, वीडियो भी शेयर किया था, तो उसी बकेट का ये ढक्कन है, जो पेंट वाली जो बकेट आती है उसका ये है। और ये देखिए मैंने इसमें डबल डबल छेद किए हुए हैं ताकि मैं इन्हें अच्छे से टाई कर पाऊँ। और मैंने जो ऊन का धागा लिया है उसे निडल में डाल के अच्छे से निकाल के आराम से आप बांध सकते हो, क्योंकि वैसे आप निकालोगे तो थोड़ा प्रॉब्लम होगी, क्योंकि मेरे जो छेद हैं वो काफ़ी छोटे मैंने बनाए हैं, तो इसलिए मैंने निडल में धागा डाल के और अच्छे से इसको अच्छे से टाई कर देना है आपको, बिल्कुल एकदम ऐसे टाइट करना है कि ताकि वो धागा आपका खिसके ना इधर उधर। तो ये देखिए इस तरह से इसमें धागे में से हम यहाँ से निडल को पास करेंगे और इसमें यहाँ हमारी नोट लग जाएगी। बाकी सबको भी इसी तरह से हम बांधने वाले हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा दोस्तों वो कमेंट करके ज़रूर बताना और इस तरह के DIY के वीडियोस मेरे चैनल पर आते रहते हैं तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। और लेंथ को एक बार आपको जैसे जैसे हम टाई करते जाएंगे वैसे वैसे हमें लेंथ भी चेक करनी है, तो उसी के अकॉर्डिंग आपको ये बनाना है। कहीं ऐसा ना हो कि भाई एक ज़्यादा बड़ा हो गया एक ज़्यादा छोटा हो गया, तो उसकी लेंथ को भी हमें ध्यान में रखते हुए काम करना है। ये देखिए हमारा ये अच्छे से टाई हो गया है, हमने नोट लगा दी है। अब बारी आती है दूसरे की, तो सेम प्रोसीजर हमें फॉलो करना है। ये देखिए इस तरह से निडल में आपको अपनी वूल को डालना है और इसकी लेंथ एक बार हमें चेक कर लेनी है, क्योंकि जिस लेंथ के हिसाब से हमको बनाना है कि कितना हमें इसके अंदर डिस्टेंस रखना है वो हमें पहले चेक कर लेना और उसके बाद ही हमें नोट लगानी है। तो ये देखिए ये मेरा ज़्यादा लंबा हो गया था और मैं इसको थोड़ा ऊपर सीधा उठा के देख रही हूँ और इसे मुझे बिल्कुल एक दूसरे को छूते हुए मुझे इसको बनाना है, तो मुझे ज़्यादा डिस्टेंस नहीं रखना है। उसी के अकॉर्डिंग मैं इसको ऊपर उठा के एक बार लेंथ इसकी चेक कर ले रही हूँ। ये देखिए अभी थोड़ा और नीचे है, इसको और ऊपर करने वाली हूँ मैं। ये देखो बिल्कुल मैंने नीचे से टच करते हुए इसको बना रही हूँ मैं, ताकि एक दूसरे को ही टच करते हुए जाएं। तो इस तरह से हमें टच कर लेना है और ये इस तरह से डबल दो बार निकालेंगे हम ऊपर नीचे और फिर अच्छे से इसमें नोट लगा देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से बना के हमें कंप्लीट कर लेना है। बाकी दोस्तों बहुत सुंदर ये हैंगिंग बना हमारा और बहुत अच्छा भी लगा। और ये देखिए kabad se jugad है, आप इसे ज़रूरी नहीं है कि आप अपने गार्डन में लगाएं, आप अपने इसे घर में भी कहीं भी लगा सकते हैं। बहुत ही प्यारा hanging decor आइटम बन के रेडी हो जाएगा। गार्डन में भी लगा सकते हैं, घर के अंदर भी लगा सकते हैं, एंट्रेंस पे भी लगा सकते हैं, जहां आपका मन करे। तो ये देखिए मैंने सभी को टाई कर लिया है। ये मेरे पास थे तो काफ़ी सारे, लेकिन जहां से मैंने वुडन पॉलिश कराई थी वहाँ से ये आते गुम हो गए। देखिए जो हमें ऊपर से हैंग करना है तो उसके लिए हमें क्या करना है, मैंने उसके लिए तीन इसमें छेद किए हुए हैं और अब ये मैं वही वूल ले रही हूँ और वूल के मैंने तीन थ्रेड लिए हैं और तीनों को एक साथ निडल के अंदर डाल लिया है और अच्छे से अब हम इसमें नोट लगा लेंगे। नोट लगा के अच्छे से मतलब पक्का कर लेंगे काफ़ी अच्छे से। आपको बहुत अच्छे से नोट लगा लेनी है क्योंकि इसी के ऊपर ये सारा कुछ हैंग होने वाला है, ताकि ये जब इसके ऊपर वेट पड़े तो नीचे की तरफ ना खिसके खुल ना जाए। तो ये चीज़ का ध्यान रखते हुए काफ़ी सारे नोट अच्छे से लगा लेनी है, क्योंकि मैंने इसमें सिर्फ एक एक सिंगल सिंगल ही होल किए हुए हैं, डबल नहीं किए हैं जैसे इसमें बाकियों में डबल किए हुए थे। ये सिंगल सिंगल होल किए हैं, तो इसलिए मैंने नोट को काफ़ी अच्छे से लगा लिया है, काफ़ी मोटा उसे बना लिया है नीचे की तरफ से। और अब हम इसमें अंदर से नीचे की तरफ से डाल के ऊपर निकाल लेंगे उसको निडल से ही।
तो आपको भी इसी तरह से आप चाहें तो वूल ना लेके आप कोई और भी ले सकते हैं, जैसे जूट वाली रस्सी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से नीचे की तरफ से जो हमने होल किया हुआ है उसमें से निकाल लेंगे इसको अब हम। और डिस्टेंस आपको देखना है कि आपको कितने डिस्टेंस पे नीचे हैंग करना है, उसके अकॉर्डिंग ही आप ये ऊपर का लेंगे। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके ज़रूर बताना और दोस्तों प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना ताकि मेरा जब भी कोई नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इस तरह के वीडियोस मैं बनाती रहती हूँ और मेरे चैनल पे गार्डन से रिलेटेड, क्रिएटिविटी से रिलेटेड वीडियोस आते रहते हैं दोस्तों। तो प्लीज़ बहुत सारा प्यार दें, बहुत सारा सपोर्ट करें। तो ये देखिए हमने तीनों को इसके अंदर से निकाल लिया है। अब हम इन तीनों को इक्वल करते हुए ऊपर की तरफ एक नोट लगा देंगे। हमें बिल्कुल इक्वल कर लेना है क्योंकि अगर ऊपर से थोड़ा भी इधर उधर हुआ तो उसका बैलेंस ख़राब हो जाएगा और हमारा ये हैंगिंग पीस अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए हमें बिल्कुल अच्छे से इसको इक्वल कर लेना है। चाहे तो आप उसे पूरा ऊपर की तरफ उठा के पहले देख लें अच्छे से। और ये देखिए जो मैंने वूल लगाई है वो उसके अंदर घुस भी गई। तो ये देखिए इस तरह से आपको पहले ऊपर उठा करके देख लेना है उसको। और उस और आप चाहें तो पहले ऊपर का हैंगिंग वाला पोर्शन बना सकते हैं, उसके बाद भी नीचे वाला लगा सकते हैं। जैसे आपको इजी लगे वैसे आप कर सकते हैं। और ये देखिए मेरा इसके अंदर पूरी वूल घुस गई है। तो ये कुछ इस तरह से मैंने हैंगिंग पीस बनाया है और अब मैं इसको आपको दिखाने वाली हूँ इसका फाइनल लुक कि ये कैसा लगा। और कर देते हैं हम इसको हैंग और दिखाते हैं आपको। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बहुत सारा प्यार देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो देखिए हमने ये यहाँ पर हैंग कर दिया है जहाँ हमने अपने हैंगिंग बास्केट वाले प्लांटर्स को लगाया हुआ है, उनके साथ मैंने इसको भी हैंग कर दिया है थोड़ा अंदर की तरफ, ताकि ये गार्डन और घर दोनों की शोभा बढ़ाता रहे और घूमता रहे, सुंदर लगे। तो कैसा लगा आपको मेरा ये हैंगिंग पीस दोस्तों प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। और क्या आपने भी इस तरह से रोड साइड से कचरा उठा के मेरी तरह कुछ बनाया है तो वो भी शेयर करना। तो ये देखिए इस तरह से आप kabad se jugad कर सकते हो और अपने घर को सजा सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी इसी तरह के DIY के साथ। तो दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय। प्लीज़ वीडियो को सपोर्ट करना और बहुत सारा प्यार देना। और प्लीज़ दोस्तों प्लीज़ जल्दी जल्दी सब्सक्राइबर बढ़ा दीजिए चैनल पे ताकि अच्छे से ग्रोथ हो पाए मेरे भी चैनल की। तो प्लीज़ दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट से ही मैं मोटिवेशन मिलती है मुझे और इस तरह के मैं वीडियोस बनाती रहती हूँ और आपके साथ शेयर करती रहती हूँ।